हेलो फ्रंट वेल्कुम तो शामनीस के जम आज मैं आपके सामनी चोकलेट के रिसी पीरे करके आई हूँ जिसे मैं बीना बेक किये और बीना चोकलेट का पाउड के बनाओ नहीं किये चोकलेट काफी असानी से और बहुत ही मार्गेट के पाई से सस्ती बढ़ती है चलिए के लिए हमें चाहिए कोका पाउडर आपको भी ब्राइंट का कोका पाउडर इस्तमाल कर सकते हैं पाउडर शूगर चीनी को मिक्सी में पीस ले तो यह हमारा पाउडर शूगर हो गया मिल्क पाउडर अंसॉल्डेट बटर और कुछ नट्स है रेजिन्स किश्मिश आलमें उर मेजिर में चेशलिया है समान करें और हमें मेज़र्मेंट के लिए एक कोई पीशी ब्ल settना करी सबसे पहले हम एक बॉल में एक स्मॉल ग्लास का मिजरमेंट बनाया आप किसी भी चीच का मिजरमेंट बना सकते हैं तो हम दो ग्लास कोका पाउडर लेंगे फ्रेंज मैं आपको ऐसा इसलिए करके दिखा रहे हूं ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आए मिजरमेंट में प्रावडर ना हो और यह दूसरा कलास है तो हमने लिया दो स्मॉल ग्लास कोका पाउडर और अब हम इसी प्रकार यह जो हमारा पाउडर शेगर है इसे भी हम नाप लेते हैं औरilyसे भी हम दोскомड काउड डालेंगे अगर आप कप से नाप रहे हैं तो दो कप कोका तो दो कप पाउडर शुगर यह दिखिए ठीक है और इसमें हम डालेंगे अगर आप स्पून से नापे तो यह सारा समागरी 4-4 टेबल स्पून है जैसे 4 टेबल स्पून कोका, 4 टेबल स्पून पाउडर शुगर, 4 टेबल स्पून मिल्क पाउडर अब सारे ड्राइ समागरी को हम बहुत अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं यह देखिए फ्रेंड्स हमने सारे ड्राइ इंग्रिटिंस को बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स कर लेया है अब हम एक दुसरा पॉल लेके, अब हम दुसरे पॉल में मिल्टेट बटर डालेंगे, मिल्टेट बटर के लिए आपको बटर को बिलकुल नहीं जलाना है, सिर्फ बरतन को करम करें, उसमें बटर डालें, वो आटोमाटिक पिखल जाएगा, और सेम मिजर्मेंट से हम, वान, टू, ट्री, मैंने थ्री स्मॉल ग्लास बटर लिया है, और अब हम इसमें हमारा ये जो ट्राइ इंग्रेडियन से, इसे हम मिक्स करेंगे, धीरे-धीरे फोब के साहिता से, को इसी प्रकार इसे मिक्स करना है, धीरे-धीरे, और अगर आप बहुत जादा मीठा पसंद करते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग, वान टेबल स्पून शूगर, आड़ और कर सकते हैं, इसका टेस्ट, डाक चॉकलेट की तरह, आपको लगेगा, तो चलिए, ये हमारा अपने अब रादा की आपने कर छुकला है, अब बहुत ही, तो आप बास को पताओंगी तो इसे मिक्रुत प्रिखलेट उन करे पता है w निकालने में हमें जरा भी परिशानी ना हो हमें इसे बहुत ज्यादा बटर नहीं लगाना है यह देखिए फ्रेंड्स यह देखिए जैसा आप देख सकते हैं कि यह काफी तेजी से ड्राइ होता जा रहा है तो आप इससे बिल्कुल भी रखना नहीं है आपको इसे तुरत आ यह देखिए हमने चॉकलेट को इसमें हाफ फिल कर लिया है अब हम इसमें बादाम इस प्रकार डालते हैं तोड़े से काजू और किश्मिश यह देखिए हमने नट्स इसमें डाल दिया है इसे हलका सा हाथ से दाब देंगे और इसे हम यह जो हमारा मिक्षर है से कवर कर देंगे कवर करने के लिए इस प्रकार हलका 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 यह देखिए हमने थोड़ा थोड़ा मिक्षर इसमें डाल दिया है और इसे स्पून से हलका सा पुश कर देते हैं आप इसे हाथ से भी पुश कर सकते हो दाप सकते हो हमने मिक्षर को बहुत अच्छे से आइस क्योग में यह देखिए पील कर लिया है और इसे हलका सा टाप कर लिए और अब हम टीशे पेपर के साइटा से साइट से पोच लेते हैं यह हमारा रेडी हो चुका है इसे हम कवर कर देंगे और वन आर के लिए डिप फ्रीजर में रखेंगे तो वन आर की बाद हम इसे चेक करते हैं हमारा एक खंटा कम्प्लीट हो गया है अब हम चॉकलेट चेक कर लेते हैं यह बहुत अच्छे से जम चुका है यह देखिए मैं एक और बात आपको बताना चाहते हूं कि जब भी आप चॉकलेट बनाए तो ड्राइ मिक्षेर को जब हम बटर में मिक्स करेंगे तो उस टाइम आप 10 ड्रॉप चॉकलेट एसेंस या 10 ड्रॉप स्वेनिला एसेंस डाल सकते हो इससे हमारा चॉकलेट और वी जादा टेस बाहर आ जाए अब हम प्रेय में इसे पुलेट लेते हैं तो कासा टाप करेंगे यह देखिए हमारा चॉकलेट बहुत अच्छे से बाहर आ चुका है यह देखिए हमारा चॉकलेट बहुत अच्छे से बाहर आ गया है और यह बहुत अच्छे से जंग गया है मैं आपको इस काफ़ी क्रंची बना है प्रेंस आपकी चॉकलेट जरूर राय करें अगर आपको आज हुर्मेट चॉकलेट की विसीपी पसंद आई हो प्लेस लाइक, सब्सक्राइब और प्लेस कमेंट वेलों थांक्यू